जय हिंद साथियों, welcome to self study classes with Sumit Jain YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं कुछ पर्यावरण के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों और बारे के प्रश्नों और उत्तर के बारे में। 40 प्रश्नों पर आज हम चर्चा करेंगे और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है अगर आप एमपी टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, टेट एग्जाम या सीटीईटी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें पर्यावरण पूछा जाता है, उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होने वाले हैं। तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और शेयर कर दो और पर्यावरण की प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट में जाकर के देख लो, आपके उपयोगी बहुत सारे वीडियो मैंने डाल रखे हैं तो वो जरूर देखें पूरा का पूरा सिलेबस। और साथ ही अगर आप पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं विभिन्न प्रकार के नोट्स की, तो आपको जुड़ना होगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप से। टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करो प्ले स्टोर से, उसमें सर्च करो आई ए एस स्टडी ट्रिक, ठीक है, स्टडी ट्रिक, और ज्वाइन हो जाना है। दोस्तों आज का हमारा पहला प्रश्न है, तुलसी का वानस्पतिक नाम क्या है? तुलसी आप जानते हैं तुलसी का पौधा होता है, है ना, घरों में लगाया जाता है, और इसका वानस्पतिक नाम हमें बताना है तो क्या हो जाएगा? प्रश्न क्रमांक एक का जो उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा ओसिमम सैंक्टस। ओसिमम सैंक्टम जो है इसका नाम होता है तुलसी का वानस्पतिक नाम। विकल्प नंबर ए इसका सही हो जाएगा, ठीक है। आपको उत्तर बताना है अगर आपसे बनता है तो। संथाल जाति के लोग किस वृक्ष को खाने में प्रयोग करते हैं? जल्दी से बताना है। प्रश्न क्रमांक दो का उत्तर बताना है, कौन से वृक्ष को खाने में प्रयोग करते हैं? तब आपका जो उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा अमलतास। अमलतास यानी कि जो विकल्प नंबर बी है वो इसका सही हो जाएगा, ठीक है। इस वृक्ष को खाने में प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, गन्ने की जंगली जातियां हैं, तो गन्ने की जंगली जातियां कौन सी हैं? गन्ना सभी लोग जानते हैं और इसकी जंगली जनजातियां जातियां बताना है। तो प्रश्न क्रमांक तीन का उत्तर क्या होगा? तब आपका उत्तर हो जाएगा दोस्तों विकल्प नंबर, जल्दी से अगर आपके बनता है तो कमेंट में जरूर बताएं। उत्तर होगा सा, मतलब सैकेरम रोबस्टम और सैकेरम स्पांटिमियम, यानी कि दोनों इसका सही हो जाएगा, और बा, ये दोनों ही गन्ने की जंगली जातियां हैं। लाभदायक कीट कौन सा है? मधुमक्खी, रेशम कीट, लाखा कीट या फिर सभी। लाभदायक कीट हमें बताना है, तब आपका सही उत्तर होगा सभी। विकल्प नंबर चार इसका सही होगा। ये सभी जो कीट होते हैं वो लाभदायक कीट होते हैं, ठीक है। बाजरा <clears throat> प्रथम शुष्क कृषि कहाँ प्रचलित है? बाजरा की खेती आपने देखी हो गई या बाजरा आपने देखा हो शायद, तो बाजरा प्रथम शुष्क कृषि कहाँ प्रचलित है? चार विकल्प है, चार में से उत्तर हमें बताना है। कच्छ प्रायद्वीप में है ना, गुजरात के उत्तरी मैदान में, आवा दोनों में या उत्तरी कश्मीर में। प्रश्न क्रमांक पांच का उत्तर क्या हो जाएगा? तब आपका उत्तर होगा दोस्तों विकल्प नंबर सा, आ और बा, कच्छ प्रायद्वीप और गुजरात के उत्तरी मैदान में, ठीक है, दोनों सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कोयम्बटूर बेंगलुरु प्रमुख रूप से किसका उत्पादक है? प्रश्न क्रमांक छह का उत्तर बताना है, कोयला, इस्पात, कपास या फिर तेल शोधन का।
तब आपका उत्तर होगा दोस्तों प्रश्न क्रमांक छह का हो जाएगा इस्पात। कोयम्बटूर जो है बेंगलुरु प्रमुख रूप से किसका उत्पादक है? तो ये इस्पात का है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, औद्योगिक प्रदेश की विशेषता नहीं है तो क्या नहीं है? उच्च नगरीकरण, निर्माण उद्योगों की प्राथमिकता, विकसित परिवहन एवं व्यापार, लघु एवं कुटीर उद्योगों का विकल्प। तो प्रश्न क्रमांक सात का उत्तर हमें बताना है कमेंट में। उत्तर इसका सही हो जाएगा प्रश्न क्रमांक दा, लघु एवं कुटीर उद्योगों का विकल्प। ये औद्योगिक प्रदेश की जो है विशेषता नहीं मानी जाती। विकल्प नंबर दा इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का कॉट्स पोलिस किसको कहते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट, कॉट्स पोलिस कहा जाता है तो किसे कहा जाता है? प्रश्न क्रमांक आठ का उत्तर हमें बताना है। तो आठ का उत्तर हो जाएगा दोस्तों मुंबई। मुंबई यानी कि जो विकल्प नंबर सा है इसे कॉट्स पोलिस कहा जाता है। मुंबई जो कि महाराष्ट्र में है, सभी को पता है, ठीक है, और इसे कॉट्स पोलिस कहा जाता है, सभी लोगों को याद रख लेना है। मधुमक्खी के एक ही परिवार में कितने सदस्य होते हैं? प्रश्न क्रमांक नौ का उत्तर बताओ। एक ही परिवार में कितने सदस्य होते हैं? तब आपका उत्तर हो जाएगा तीन हजार से पांच हजार, यानी कि जो विकल्प नंबर सा है वो इसका सही हो जाएगा, ठीक है। हाँ, अगला क्वेश्चन है, लक्ष्य कीट के अंडे का आकार है। लक्ष्य कीट के अंडे का आकार क्या है? प्रश्न क्रमांक दस का उत्तर हमें बताना है। जल्दी बताओ प्रश्न क्रमांक दस का उत्तर क्या होगा? तब उत्तर हो जाएगा आपको छह मिलीमीटर इंटू आठ मिलीमीटर, ये लक्ष्य कीट के अंडे का आकार होता है। आपके जो दोस्तों वो है सिलेबस है, उसमें पौधे, पशु, पक्षी, ये सभी क्या हैं, कई में है आपके सिलेबस में है, तो सभी को याद रख लेना, इनका अध्ययन हम कर रहे हैं। मानसून एशिया में प्रचलित है। विस्तृत कृषि, सघन कृषि, वाणिज्यिक कटिबंधीय कृषि या फिर एकल सस्य कृषि। तो ग्यारह का उत्तर क्या हो जाएगा? सभी को बताना है। प्रश्न क्रमांक जो ग्यारह है इसका जो उत्तर होगा वो होगा सघन कृषि, यानी कि जो विकल्प नंबर सा है वो इसका सही होगा। मानसून एशिया में प्रचलित है सघन कृषि। जू का प्राणी वैज्ञानिक नाम क्या है? जू का प्राणी वैज्ञानिक नाम क्या है? तो पेडिकुलस ह्यूमेनस है, बाम्बिकस मोरी या एपेड डार्सिटा या साइमेक्स। प्रश्न क्रमांक बारह का उत्तर बताओ जल्दी से क्या हो जाएगा? बारह का उत्तर हमें बताना है। इसका उत्तर हो जाएगा पेडिकुलस ह्यूमेनस। जू का प्राणी वैज्ञानिक नाम है पेडिकुलस ह्यूमेनस। आर्द्र प्रधान कृषि कहाँ प्रचलित है? प्रश्न क्रमांक तेरह का उत्तर बताओ। आर्द्र प्रधान जो कृषि है वो कहाँ पर प्रचलित है? महानदी डेल्टा बेसिन में, त्रिपुरा के मैदान में, मेघालय के पठार में या सभी? तो इसका उत्तर क्या होगा? फटाक से बताना है। इसका उत्तर हो जाएगा सभी। महानदी डेल्टा बेसिन, त्रिपुरा और मेघालय के पठार सभी में आर्द्र प्रधान कृषि होती है। अगला क्वेश्चन है, सामूहिक कृषि कहाँ प्रचलित है? सामूहिक कृषि बताना है, स्टेपी, प्रेरी, बेल्ड या फिर पंप। प्रश्न क्रमांक चौदह का उत्तर बताना है। चार विकल्प में से आ बा सादा उत्तर हमें बताना है। तब आपका उत्तर हो जाएगा दोस्तों स्टेपी। सामूहिक कृषि कहाँ प्रचलित है? तो स्टेपी में, यानी कि जो विकल्प नंबर ए है वो इसका सही होगा, ठीक है, स्टेपी क्षेत्र में। रेशम कीट की जातियों में से कितनी जातियां प्रमुख हैं? रेशम कीट की जातियों में से कितनी जातियां प्रमुख हैं? पांच, तीन, सात या फिर चार।
तो आपको पता होनी चाहिए कि रेशम कीट की जातियों में से सात प्रजातियां जो है प्रमुख हैं। विकल्प नंबर जो बी है वो इसका सही हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, पेड़ों पर किस पक्षी के घोंसले लटके हुए पाए जाते हैं? आपने देखे होंगे, शायद आपने देखे हो कि लटके हुए, ऐसे लटके जो रहते हैं और यहाँ से ऐसा घोंसला रहता है, यहाँ से इसका मुंह रहता है, तो ऐसे लटके हुए बने रहते हैं इस प्रकार के, ऐसे, है ना। तो आपको बताना है, जल्दी बताओ किसके होते हैं। प्रश्न क्रमांक 16 का उत्तर बताना है, तब उत्तर होगा कबूतर, यानी कि जो विकल्प नंबर सा है वो इसका सही होगा, ठीक है, विकल्प नंबर सा। गुटरगू, गुटरगू किस पक्षी की आवाज है? पक्षी की आवाजें भी आपसे पूछी जाएंगी, तो क्या हो जाएगा प्रश्न क्रमांक 17 का उत्तर? तब आपका उत्तर होगा दोस्तों गुटरगू, गुटरगू एक कबूतर की आवाज, यानी कि जो विकल्प नंबर सा है वो इसका सही होगा। नेक्स्ट है, किसने भारतवर्ष में औद्योगिक प्रदेशों में सीमांकन किया? तो किसने किया है औद्योगिक प्रदेशों में सीमांकन? जल्दी से बताओ। प्रश्न क्रमांक 18 का उत्तर हमें बताना है, तब आपका उत्तर हो जाएगा आर एल सिंह, मतलब विकल्प नंबर जो आ है वो इसका सही हो जाएगा, ठीक है। इन्होंने औद्योगिक प्रदेशों में सीमांकन किया है। 90% से अधिक जूट का जो सामान है वो कहाँ मिलता है? प्रश्न क्रमांक 19 का उत्तर सभी लोग बताएंगे, हुगली प्रदेश, छोटा नागपुर, मुंबई, पुणे या अहमदाबाद में। तो 19 का उत्तर क्या हो जाएगा सभी लोग बताओ? मुंबई पुणे प्रदेश में जो है ये मिलता है 90% अधिक जूट का सामान। भारतवर्ष में कितने बृहत लघु क्षेत्रों में सीमांकन किया गया है? तो कितने बृहत लघु क्षेत्रों में किया गया है? प्रश्न क्रमांक 20 का उत्तर बताना है, तो 20 का उत्तर हो जाएगा 5 बृहद 14 लघु क्षेत्रों में जो है सीमांकन किया गया है। आपको याद रख लेना है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, बड़ोदरा किस उद्योग के लिए विख्यात है? जल्दी बताना है। 21 का, बड़ोदरा किस उद्योग के लिए विख्यात है? इस्पात, विद्युत मशीनरी, वस्त्रोद्योग एवं रसायन या फिर बॉक्साइट। तो 21 का जो आपका आंसर हो जाएगा वो क्या होगा? वो होगा सा, वस्त्रोद्योग एवं रसायन, सा नंबर इसका सही हो जाएगा। काले वन पाए जाते हैं तो कहाँ पाए जाते हैं? फ्रांस में, जर्मनी में, चेकोस्लोवाकिया में या फिर रोमानिया में। काले वन कहाँ पाए जाते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, 22 का आंसर हमें बताना है। तब आपका उत्तर होगा कि जो काले वन पाए जाते हैं वो पाए जाते हैं जर्मनी, यानी कि जो विकल्प नंबर बी है वो इसका सही हो जाएगा, ठीक है। निम्न में से तत्वतः कौन सी एक हिमालयी वनस्पति की जाति नहीं है? जल्दी बताओ, कौन सी एक हिमालयी वनस्पति की जाति नहीं है? जुनीपुर, सिल्परफॉर, महोगनी या स्प्रूस। 23 का आंसर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर होगा महोगनी, यानी कि जो विकल्प नंबर बी है वो इसका सही हो जाएगा, ठीक है। निम्न में से कौन सा वृक्ष पर्यावरणीय संकट माना जाता है? 24 का आंसर हमें बताना है, पर्यावरणीय संकट कौन सा वृक्ष माना जाता है? तब आपका उत्तर क्या होगा? वो होगा यूकेलिप्टस, यानी कि जो विकल्प नंबर ए है वो इसका सही हो जाएगा। ये पर्यावरणीय संकट माना जाता है यूकेलिप्टस। निम्न में से कौन सा भारत में नवीनीकरण का प्रभाव नहीं है? नवीनीकरण का प्रभाव कौन सा नहीं है? हिमालय में जल स्रोतों का सूखना, जैव विविधता की हानि, नगरीकरण या फिर मृदा अपरदन। 25 का आंसर क्या हो जाएगा? तब आपका उत्तर होगा नगरीकरण। यहाँ पर नवीनीकरण का जो है प्रभाव नहीं है, नगरीकरण, विकल्प नंबर सा इसका सही हो जाएगा। ठीक है, 25 का सा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किस एक का कुल वन क्षेत्र न्यूनतम है? तो किसका है? 26 का आंसर बताना है। तो वन क्षेत्र जो न्यूनतम है वो है हरियाणा, यानी कि जो विकल्प नंबर सा है वो इसका सही होगा। ठीक है, एबोनी तथा महोगनी वृक्ष संबंधित है, तो बताओ कौन से संबंधित? कोणधारी वनों से, पतझड़ वनों से, अयतवतीय मानसून वनों से, या फिर अयनवतीय सदाबहार वनों से। 27 का आंसर बताना है, तब आपका उत्तर क्या होगा? 27 का सभी लोगों ने जो उत्तर बताया है दोस्तों वो बताया है दा, मतलब अयनवतीय सदाबहार वनों से एबोनी और महोगनी वृक्ष संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय वानिकी कार्य योजना का लक्ष्य भारत में 33% भूक्षेत्र को किस वर्ष तक वृक्षादित करने का था? तो किस वर्ष तक था? 28 का हमें बताना है। आप सभी को पता है कि जो है एक औसत 33% वृक्ष होना अनिवार्य होते हैं और ये राष्ट्रीय वानिकी कार्यक्रम का लक्ष्य था कि भारत में 33% भूक्षेत्र को वर्ष किस वर्ष तक वृक्षादित करने का था। तो 28 का आंसर बताना है, तब उत्तर होगा 2012 तक, है ना। 33% जो है वन आच्छादित करने का था, किसका? राष्ट्रीय वानिकी कार्य योजना का। भारत में निम्नलिखित वानस्पतिक प्रजातियों में से किस एक का बृहत्तम क्षेत्रीय विस्तार है? तो उत्तर बताना है साल, सागौन, शीशम या फिर देवदार। 29 का सभी लोग उत्तर बताएंगे। 29 का हो जाएगा सा, सागौन, इसका बृहत्तम जो है क्षेत्रीय विस्तार है, सा नंबर इसका सही होगा। छोटा नागपुर के जंगल हैं पतझड़, सदाबहारिया, सदाबहारिया एवं स्टेपी या पतझड़ व स्टेपी, छोटा नागपुर का पठार। तो 30 का उत्तर क्या हो जाएगा सभी लोगों को बताना है। प्रश्न क्रमांक 30 का जो उत्तर होगा वो होगा आ, पतझड़। छोटा नागपुर के जंगल जो है वो पतझड़ प्रकार के हैं, यानी कि आ है जो उसका सही होगा। छोटे नागपुर के पठार जो पर्वत है, छोटा नागपुर का पठार है, इसकी सर्वोच्च चोटी का नाम है पारसनाथ, ये भी याद रखना है। भारत में निम्नलिखित वन प्रकारों में किस एक का बृहत्तम क्षेत्र है? तो जल्दी से उत्तर बताना है। 31 का उत्तर बताओ, उत्तर क्या हो जाएगा? 31 का सभी लोग उत्तर बताएंगे, तब आपका उत्तर होगा जो बृहत्तम क्षेत्र है वो है उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन। उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वनों का जो है बृहत्तम क्षेत्र माना जाता है। ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला जो हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्मों में से इसको छोड़ देते हैं, आपको बताना है कुंजवन कहाँ स्थित है। कुंजवन, कुंजवन बताना है, 33 का आंसर बताना है। तो साइबेरिया में, भूमध्य सागरीय क्षेत्र में, उत्तरी अफ्रीका में या फिर अरब में। तो जो कुंजवन है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, तो वो उत्तरी अफ्रीका में है कुंजवन। ठीक है, सा नंबर इसका सही होगा। पेड़ पौधों एवं जंतुओं की सर्वाधिक विविधता विशेषता है तो क्या है? 34 का आंसर बताना, शीतोष्ण कटिबंधीय पर्णपाती वन की, उष्ण कटिबंधीय आर्द्र की, सवाना की या शीतोष्ण कटिबंधीय जो है घास के मैदान की। तो 34 का जो आंसर होगा वो होगा बा, उष्णकटिबंधीय आर्द्र की, ठीक है। नेक्स्ट है दिल्ली, अलीगढ़, आगरा, मथुरा, मेरठ तथा मुजफ्फरनगर किसका प्रतिनिधित्व करते हैं? 35 का आंसर बताना है, जल्दी से बताओ। इसका उत्तर होगा रूपांतरित सवान, यानी कि जो विकल्प नंबर सी है वो इसका सही हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। किस जीवों की भूमि अम्लीय तथा अल्प खनिज पदार्थ वाली होती है, बताना है। तो अल्प खनिज पदार्थ वाली उष्णकटिबंधीय वर्षावन, शीतोष्ण वन, शंकुधारी वन या फिर कुंज वन। प्रश्न क्रमांक 36 का आंसर क्या होगा? तो वो होगा शंकुधारी वन, ठीक है, सा नंबर इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्राउन साइनेस नामक परिदृश्य कहाँ मिलता है? सभी लोग बताएंगे। 37 का उत्तर बताएंगे, उत्तर क्या हो जाएगा? तो क्राउन साइनेस जो नामक परिदृश्य है वो कहाँ मिलता है? तब आपका उत्तर होगा उष्णकटिबंधीय वर्षावन में, ठीक है, सा नंबर इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट, दो भिन्न समुदायों के बीच का संक्रांति क्षेत्र कहलाता है, क्या कहलाता है? इकोटाइप, एकेड, इकोस्पीयर या इकोटोन। जल्दी से 38 का उत्तर बताना है। इसका जो विकल्प उत्तर हो जाएगा इकोटोन। दो भिन्न समुदायों के बीच संक्रांति क्षेत्र कहलाता है इकोटोन, यानी कि दा जो है वो सही हो जाएगा। कौन सा धरातलीय जीवन वानस्पतिक विकास व जीव समुदाय के दृष्टिकोण से संबंधित उन्नत है? 39 का उत्तर हमें बताना है। उत्तर होगा दोस्तों उष्ण सदाबहार कटिबंधीय, यानी कि जो विकल्प नंबर सा है वो इसका सही हो जाएगा। भारत में अति सघन वनों का सर्वाधिक क्षेत्र जिस राज्य में पाया जाता है वह कौन सा है? अति सघन, तो 40 का उत्तर सभी लोग बताएंगे। तो अति सघन जो पाया जाता है वो पाया जाता है अरुणाचल प्रदेश, यानी कि जो विकल्प नंबर ए है वो इसका सही हो जाएगा। भारत के निम्नलिखित में से कौन सा नगर वृक्षारोपण में विशिष्टता रखता है? फोर्टी वन का उत्तर बताना है, तब उत्तर हो जाएगा आपका दा, यानी कि बालपराई। बालपराई जो है ये नगर वृक्षारोपण में विशिष्टता रखता है। तो यहाँ पर हमने 41 प्रश्नों पर चर्चा की और निरंतर आपकी टेस्ट सीरीज चल रही है, तो पूरे वीडियो जरूर देखें। आपका विस्तृत अध्ययन भी मैंने पूरा का पूरा कोर्स करवा दिया, वो जरूर देखें। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है। साथ ही टेलीग्राम ग्रुप से अवश्य जुड़ना है सभी को। टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ने के लिए टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करो, उसमें सर्च करो I A S study track और ज्वाइन हो जाओ, ठीक है। वीडियो को लाइक और शेयर अवश्य करें। जय हिंद।